दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel farming knowledge पर। तो आशा करते हैं दोस्तों आप किसान भाई बड़े ही आराम से, बड़े ही ध्यानपूर्वक अपने खेती किसानी में सारा समय व्यतीत कर रहे होंगे, बड़े ही ध्यान लगाकर अपने कृषि संबंधी कार्यों को कर रहे होंगे दोस्तों। तो आइए हम आपके लिए आज एक समेकित कृषि प्रणाली के अंतर्गत एक टॉपिक लेकर के आए हैं कि हम कृषि के साथ या मछली पालन के साथ बकरी पालन यानी कि गोट फार्मिंग किस तरह से करें दोस्तों, इसी के बारे में थोड़ा सा हम जानकारी आपको देने का प्रयास कर रहे हैं। तो अगर चैनल पर आप नए हैं दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों किसान खेती के साथ साथ बकरी पालन या पशुपालन का प्रयोग बहुत दिनों से, बहुत दिन पहले से करते आ रहे हैं दोस्तों। पशुओं की उपयोगिता इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि कृषि से जुड़े कई प्रमुख कार्यों में इसके खाद का उपयोग किया जाता है। हम किसी भी चीज़ का खेती करते हैं किसान भाइयों, तो उसमें सबसे ज़्यादा उपयोगी पशुओं का गोबर होता है दोस्तों। और अगर हम मछली पालन भी अपने तालाब में करते हैं किसान भाइयों, तो उसमें भी पशु का जो गोबर है बहुत ही फ़ायदा करता है अपने मछलियों को। पशुओं के गोबर से बनी जैविक खाद हमारे फसलों के लिए दोस्तों सबसे उत्तम खाद है। इन पशुओं का प्रमुख स्रोत जो है वह दूध हम लेते हैं पशुओं से, मांस लेते हैं पशुओं से, तथा इसके गोबर से हम अनेक तरह का खाद अपने खेतों के लिए निर्माण करते हैं दोस्तों। थोड़ा सा हम आपको सिरोही नस्ल की जो बकरी है उसके बारे में आपको जानकारी देने का प्रयास करते हैं। सिरोही नस्ल राजस्थान में बहुत ही अच्छे ढंग से पालन किया जाता है दोस्तों। ऐसे उत्तर प्रदेश में भी इसका पालन होने लगा है। यह नस्ल बहुत ही अच्छी नस्ल है दोस्तों, बकरी पालन के लिए बहुत उत्तम किस्म का नस्ल है यह। तो हम आपसे कहेंगे, आपको सलाह देने का प्रयास करेंगे दोस्तों कि आप इस सिरोही नस्ल का पालन करें दोस्तों, बहुत अच्छा मुनाफा हो रहा, होने वाला है आपको दोस्तों। और जैसा कि हम आपको बताएं कि समेकित कृषि के अंतर्गत आप अगर मछली पालन भी कर रहे हैं दोस्तों, तो मछली पालन भी करें बड़े आराम से, और गोट फार्मिंग करेंगे, बकरी पालन करेंगे तो मछली का दाना आपको बाज़ार से नहीं खरीदना पड़ेगा। जो भी बकरी आपकी विष्ठा करेगी, गोबर करेगी, वह जो है वह मछलियों का उत्तम भोजन बन जाएगा। बकरी का वेस्टेज को आप अपने तालाब में डाल देंगे, आपकी मछलियाँ बड़े ही आराम से ग्रोथ करेंगी, बढ़वार उनका बहुत ज़्यादा होगा। गाय के गोबर से ज़्यादा उत्तम खाद है आपके मछलियों के लिए यह बकरी का जो गोबर है। ये जब आप तालाब में डालेंगे, आपके तालाब में प्लेंटन, बहुत अच्छा प्लेंटन का निर्माण होगा और जो भी मछली आईएमसी वगैरह का पालन करते हैं दोस्तों, बहुत अच्छी तरह से उसका बढ़वार मिलेगा। और आप एक तरफ बकरी का मांस बेच करके, खस्सी का मांस बेच करके, इसका दूध बेच करके आप पैसा कमाएंगे दोस्तों। दूसरी तरफ आप अपने तालाब से मछलियों को बेच करके आप भरपूर पैसा कमा सकते हैं भाइयों। तो दोस्तों अब समय आ गया है कि हम किसान भाई को चाहिए कि हम किसी एक चीज़ पर डिपेंड नहीं रहे। हम सके समेकित कृषि प्रणाली के अंतर्गत अगर हम मछली पालन करते हैं तो उसके साथ हम मुर्गा का पालन कर लें। अगर हम मुर्गा पालन करते हैं तो साथ में हम बकरी के लिए भी एक फार्म लगा लें। आशा करते हैं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा, आपके जानकारी को कुछ न कुछ अवश्य बढ़ाएगा दोस्तों। अगर चैनल पर आप नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं प्रत्येक दिन आपके लिए इसी तरह का वीडियो लाने का प्रयास करता रहूँगा दोस्तों। चलिए धन्यवाद।